अफेयर की अफवाहों पर नेहा ककड बोली इतना बुरा मत फील कराओ की इंदिनों सिंगर नेहा ककड इंडियन आइडल कंटेस्टेंट विभोर पर आशर के साथ अफेयर को लेकर चर्चा में है हाला की विभोर नेहा के साथ लिंक अप की खबरों को बक्वास बताया है अब इस मामले में नेहा ने भी अपनी चुपी तोड़ी है नेहा ने सोशल मीडिया पर अपनी नाराजगी जाहे करते हुए कहा कि किसी को इतना बुरा भी फील मत कराओ की कि वे अपनी लाइफ खत्म करने के बारे में सोचने लगे नेहा ने अपने इंस्टा स्टोरी पर पोस्ट शेर किया है इसमें उन्होंने लिखा जब मैं इसे लिख रही हूँ तो मैं अच्छी स्थिती में नहीं हूँ ना शारी रिक और ना ही मानसिक और पर लेकिन मुझे ये सब बोलना पढ़ा क्या आप जानते हैं उन्हें इसका ज़रा भी अहसास नहीं है कि मैं किसी की बेटी या किसी की बेहन हूँ मैंने पूरी लाइफ कड़ी मेहनत की है और सुनिश्चित किया है कि मैं अपने परिवार को गर्व महसूस करा सकूँ और उनके साथ भी अच्छा करूँ जो मेरी फैमिली या फिर दोस्त भी नहीं है नेहा ने लिखा वे जाने बिना अपवाहें फ्यलाते हैं वे यहड तक नहीं सोचते हैं कि इन सब चीजों का किसी की लाइफ पर कितना बुरा प्रभाव पढ़ सकता है वह सेलिबरिटी है लेकिन इस से पहले वे एक इनसान है लोगों की परसनल लाइफ और उनके क्यरेक्टर के बारे में बात करना बंद करिये इतना बे रहम बंगना बंद करिये लोगों को जज करना बंद करें उन्हें शर्मिंदा करना बंद करें इतना मत करों की कोई डिप्रेशन में चला जाए